नमस्कार। आज हम पढ़ते हैं एडगर एलन पो की कहानी The Cask of Amontillado. थोड़ी सी डराने वाली है कहानी। अभी तक जितनी कहानियाँ हमने पढ़ी हैं उनसे आ, बिल्कुल अलग है। और एंड में आपको थोड़ा सा कुछ निराशा सी होगी, कुछ आपको भय सा लगेगा और शायद आपको एक फ़िल्म की याद आ जाए। और वो फ़िल्म थी, फ़िल्म का नाम था एक हसीना थी, उर्मिला मातोंडकर और सैफ अली खान की फ़िल्म थी। शायद आपको उसकी याद आएगी। चलिए शुरू करते हैं कहानी को। दो कैरेक्टर हैं इस कहानी में जो आपको दिखेंगे, कुछ और कैरेक्टर्स हैं जो कि नहीं दिखेंगे। तो पहला कैरेक्टर ये फॉर्चूनेटो है और दूसरा कैरेक्टर ये मॉन्ट्रेसर्स है। चलिए शुरू करते हैं। फॉर्चूनेटो हैड हर्ट मी, फॉर्चूनेटो ने मुझे चोट पहुंचाई थी अ थाउजेंड टाइम्स, हज़ारों बार। एंड I had suffered, और मैंने कष्ट उठाया था क्वाइटली, चुपचाप। बट then, लेकिन तब आई लर्नड, मैंने सीखा, दैट के आई, मैंने सीखा नहीं, मैंने पाया या मैंने देखा, दैट के ही हैड लाफ्ड, वो हंसा था, एट माय प्राउड नेम, मेरे गर्व से भरे हुए नाम पर, मॉन्ट्रेजर, ये नरेटर का नाम है जो कहानी आपको सुना रहा है। मेरे नाम मॉन्ट्रेजर पर वो हंसा था क्योंकि ये एक गर्व से भरा हुआ नाम था। द नेम, नाम, ऑफ एन ओल्ड, एक पुराने, एंड ऑनर्ड फैमिली, और सम्मानित परिवार का। आई प्रॉमिस्ड, मैंने वादा किया, माई सेल्फ, अपने आप से, दैट के आई वुड मेक हिम, मैं उसको बाध्य करूँगा, पे, चुकाने के लिए, फॉर दिस, इसके लिए, दैट के आई वुड हैव रिवेंज, मैं बदला लूँगा। आई मस्ट नॉट सपोज, मुझे नहीं सोचना चाहिए, हाउएवर, किंतु, दैट कि आई सपोज आई स्पोक, मैं बोला, ऑफ दिस, इसके बारे में, टू एनी वन, किसी से। यानी मैंने अपने मन में ये डिसाइड कर लिया कि मैं अपने अपमान का बदला लूँगा, लेकिन मैंने किसी से कहा नहीं। देखिए अब यहाँ से आपको दिख गया होगा कि ये एक तरीके से रिवेंज स्टोरी है जहाँ बदला लिया जा रहा है और जो आपसे आपको बताया जा रहा है कारण कि किस बात का बदला लिया जा रहा है, नोट करते जाइएगा ये चीज़ें कि वो पहले अपने आप को जस्टिफाई कर रहा है, जो नरेटर है वो अपने आप को जस्टिफाई कर रहा है, आपको बता रहा है कि उसने आ, मेरे नाम का मजाक बनाया था, मेरे नाम पर हंसा था, क्योंकि मेरा जो नाम है एक ख़ानदानी नाम है, सम्मानित परिवार का नाम है, और उसने चोट पहुंचाई थी हज़ारों बार। किस तरीके की चोट पहुंचाई थी बाकी तो कुछ बताया नहीं है इसने, नरेटर ने। सिर्फ एक बात ये बताई है कि उसने मॉन्ट्रेजर यानी कि नरेटर का परिवार का मजाक बनाया था। तो ये बात आपको बतानी होगी क्वेश्चंस के आंसर देते वक्त कि उसने क्या कारण बताया, क्यों उसने ऐसा किया, किस चीज़ का उसने बदला लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं कि मैंने किसी को नहीं बताया और मैंने डिसाइड कर लिया कि उसको चुकाना पड़ेगा। <clears throat> I would make him pay, मैं उससे चुकता करवाऊंगा। यस, हाँ, बट लेकिन I would act, मैं काम करूँगा, ओनली केवल, विद द ग्रेटेस्ट केयर, बहुत ज़्यादा सावधानी से। और सावधानी से काम क्यों करूँगा? I must not suffer, कि मैं कष्ट ना उठाऊं, एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, ऑफ टेकिंग माई रिवेंज, अपना बदला लेने का, यानी बदला लेने के बाद मुझे कष्ट ना उठाना पड़े, इसलिए मैं बहुत सावधानी से काम करूँगा। अ रॉन्ग, एक गलती, इज नॉट मेड राइट, सही नहीं की जा सकती, इन दैट मैनर, इस तरीके से, यानी जो मेरा मजाक बनाया है उसने, फॉर्चुनेटो ने, वो गलत है, रॉन्ग है, और उसको सुधारना सफल नहीं होगा अगर मुझे फिर कष्ट उठाना पड़ा, उसका बदला लेना आ, सफल नहीं होगा। एंड ऑल्सो, और इसी प्रकार, द रॉन्ग, गलत, would not be made right, सही नहीं होगा, अनलेस, यदि न, फॉर्चुनेटो न्यू, फॉर्चुनेटो न जान पाए, दैट कि ही वॉज पेइंग, वो चुका रहा है, एंड न्यू, और वो ना जान पाए, हु वॉज फोर्सिंग हिम, कि कौन उसको बाध्य कर रहा है, टू पे, चुकाने के लिए। तब तक मेरा बदला पूरा नहीं होगा। I give, मैंने दिया, फॉर्चुनेटो को नो कॉज, तो नो आ गया तो इसका मतलब नहीं दिया कोई कारण, टू डाउट, शक करने का, संदेह करने का, मी, मेरे ऊपर, यानी मैंने बदला लेने का सोचा लेकिन फॉर्चुनेटो को कभी इस बात का एहसास नहीं होने दिया कि मैं उससे बदला लेने जा रहा हूँ।
आई कंटिन्यूड मैंने जारी रखा टू स्माइल मुस्कुराना इन his face उसके सामने। And he did not understand और वो नहीं समझ पाया दैट कि I was now smiling कि मैं अब मुस्कुरा रहा था एट द थॉट उस विचार पर ऑफ़ what I planned कि जो मैंने प्लान किया था, योजना बनाई थी फॉर हिम उसके लिए। At the thought of my revenge और अपने बदले के विचार पर मैं मुस्कुरा रहा था। फॉर्चुनेटो वॉज़ फॉर्चुनेटो था अ स्ट्रॉन्ग मैन एक मज़बूत आदमी, ताकतवर आदमी। अ मैन एक आदमी टू बी फियर्ड जिससे डरा जाना चाहिए। बट लेकिन he had one great weakness उसके अंदर एक बहुत बड़ी कमज़ोरी थी। ही लाइक्ड वो पसंद करता था टू ड्रिंक पीना गुड वाइन अच्छी शराब। एंड इंडीड और वास्तव में ही ड्रिंक वो पीता था मच ऑफ़ इट बहुत सारी शराब। सो ही न्यू इसलिए वो जानता था अ लॉट बहुत ज़्यादा अबाउट बारे में फाइन वाइन्स बढ़िया शराबों के बारे में। एंड प्राउडली और गर्व से बिलीव्ड विश्वास करता था दैट के ही वॉज़ वो था अ ट्रेंड एक प्रशिक्षित जज न्यायाधीश ऑफ़ देम उनका। यानी वो जज कर सकता था कि कौन सी शराब अच्छी है, कौन सी ख़राब है, पीकर पहचान सकता था कि कौन, ये कौन सी शराब है। आई टू मैं भी न्यू जानता था ओल्ड वाइन्स पुरानी शराबों को वेल अच्छी तरह एंड और I bought मैं ख़रीदता था द बेस्ट सबसे अच्छी I could find जो मुझे मिलती थी। एंड वाइन और शराब आई थॉट मैंने सोचा वाइन वुड गिव शराब पूरा करेगी। मी मतलब गिव मी मुझे देगी माई रिवेंज मेरा बदला। इट वॉज़ ये था ऑलमोस्ट लगभग डार्क अंधेरा। वन इवनिंग एक शाम को इन द स्प्रिंग यानी बसंत के मौसम में। व्हेन जब I met मैं मिला फॉर्चुनेटो फॉर्चुनेटो से इन द स्ट्रीट गली में।
आप देखेंगे कि ये जो फॉर्च्यून भाग्य होता है और फॉर्चुनेट भाग्यशाली होता है, लेकिन फॉर्चुनेटो इस कहानी में बड़ा अभागा है, आप देखेंगे अंत में। तो ये एक तरीके से आयरनिकल है उसका नाम। तो ये आप अपने क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन के आंसर देने के लिए इस चीज़ को नोट कर सकते हैं that the name Fortunato is ironical in itself, क्योंकि नाम से जाहिर होता है that he is very lucky, लेकिन जो इंसिडेंट्स इस कहानी में होती हैं उनसे दिखता है कि ही इज़ वेरी अनलकी। तो व्हेन आई मेट फॉर्चुनेटो, जब मैं फॉर्चुनेटो से मिला, इन द स्ट्रीट, गली में, अलोन, अकेले, ही स्पोक, वो बोला, टू मी, मुझसे, मोर वार्मली, ज़्यादा गर्मजोशी से, देन वॉज यूजुअल, जितना के प्रायः होता था उससे ज़्यादा गर्मजोशी से। फॉर, क्योंकि, ऑलरेडी, पहले ही, ही हैड ड्रंक, वो पी चुका था, मोर वाइन, ज़्यादा शराब, देन वॉज गुड, उससे ज़्यादा जितनी कि अच्छी थी, फॉर हिम, उसके लिए। तो ये शराबी लोग जब शराब पी लेते हैं तो बड़े विनम्र हो जाते हैं, तो इसीलिए वो ज़्यादा गर्मजोशी से मिला। आई एक्टेड, मैंने एक्टिंग की, मैंने अभिनय किया, प्लीज्ड, जैसे मैं खुश था, टू सी हिम, उसको देखकर, and I shook his hand, और मैंने उससे हाथ मिलाया, एज इफ, जैसे कि, ही हैड बीन, वो रहा हो, माय, मेरा, क्लोजेस्ट, सबसे घनिष्ठ, फ्रेंड, मित्र। फॉर्चुनेटो, हाउ आर यू? तो मैंने हाथ मिलाकर उससे कहा कि फॉर्चुनेटो तुम कैसे हो? Montresor, good evening my friend, Montresor मेरे दोस्त, शुभ संध्या। माय डियर फॉर्चुनेटो, मेरे प्यारे Fortunato, I am indeed glad, मैं वास्तव में बड़ा खुश हूँ, that I have met you, कि मैं तुमसे मिल गया। आई वॉज जस्ट थिंकिंग, मैं बिल्कुल सोच ही रहा था, ऑफ यू, तुम्हारे बारे में। फॉर, क्योंकि, आई हैव बीन टेस्टिंग, मैं चख रहा हूँ, माय न्यू वाइन, मेरी नई शराब। आई हैव बॉट, मैंने ख़रीदा है, अ फुल कास्क, एक पूरा कास्क। देखिए कास्क क्या होता है, एक बैरल भी बोल सकते हैं आप इसको, पीपा हिंदी में बोलते हैं। तो मैंने एक पूरा पीपा ख़रीदा है ऑफ अ फाइन वाइन, एक बढ़िया शराब का, विच, जिसके बारे में, दे टेल मी, दे का मतलब होता है लोग, वो वो मुझे बताते हैं मतलब लोग मुझे बताते हैं इज़ एमोंटिलेडो कि ये एमोंटिलेडो एक प्रकार की शराब है। तो ये बहुत फाइन क्वालिटी की ये शराब होती है। तो लोग कहते हैं कि ये एमोंटिलेडो है। बट लेकिन अब एमोंटिलेडो का जैसे ही नाम सुना तो फॉर्चुनेटो एकदम से बोल पड़ा, एमोंटिलेडो क्वाइट इम्पॉसिबल, ये तो बिल्कुल असंभव है।
ये तो
I know मुझे पता है, इट डज नॉट सीम ये नहीं लगता, पॉसिबल संभव, as I could not find you, as जैसा कि आई कुड नॉट फाइंड मैं नहीं ढूंढ पाया, यू तुमको, आई वॉज जस्ट गोइंग मैं बस जा ही रहा था, to talk to Lucrezi, Lucrezi से बात करने, इफ़ एनी वन अगर कोई, अंडरस्टैंड्स समझता है, वाइन्स शराबों को, इट इज़ ल्यूक्रेसी तो ये ल्यूक्रेसी ही है। ही विल टेल मी वही मुझे बताएगा। ल्यूक्रेसी फॉर्चुनेटो बोल पड़ा। ही डज नॉट नो वो तो नहीं जानता, वन वाइन फ्रॉम अनदर एक शराब को दूसरी शराब से अलग नहीं कर सकता, पहचान नहीं सकता वो। बट लेकिन देसे लोग कहते हैं, ही नोज वो जानता है, एज मच उतना ही, अबाउट वाइन्स शराबों के बारे में, एज you know जितना तुम जानते हो। हो कम लेट अस गो, चलो आओ हम चलें। आ, ये बोला कौन? फॉर्चुनेटो। गो वेयर कहाँ चलें? टू योर वॉल्ट्स। वॉल्ट क्या होता है? तहखाना। तो चलो हम तुम्हारे तहखाने चलते हैं। टू टेस्ट द वाइन <coughs> शराब चखने। तो शराब क्या है? कूल रखने के लिए तहखाने में रखी जाती है, नीचे जो बेसमेंट होता है उसमें रखी जाती है, अक्सर लोग रखते हैं अपने तहखाने में। नो माय फ्रेंड नहीं मेरे दोस्त, नो नहीं, आई कैन सी मैं देख रहा हूँ, दैट कि यू आर नॉट वेल तुम ठीक नहीं हो, and the vaults are cold and wet और जो वॉल्ट्स हैं यानी कि जो मेरे तहखाने हैं वो ठंडे हैं और गीले हैं, क्योंकि तहखाने में अक्सर मॉइस्चर रहता है, सीलन रहती है, ज़मीन के अंदर होते हैं ना तो उनमें अक्सर सीलन रहती है, ठंडे रहते हैं। तो वो कहता है कि नहीं हम वहाँ नहीं जाएंगे। तो अभी आप देखेंगे कि कितना आयरनिकल है, यहाँ भी आप आयरनी पाएंगे, बाद में अगर आयरनी पे कोई क्वेश्चन आता है तो आप इसको यहाँ से कोट करेंगे कि देखिए ये कहा किसने, फॉर्चुनेटो ने कहा कि हम चलते हैं, कम लेट अस गो। यहाँ से लेकर यहाँ तक आप कोट कर सकते हैं कि इसने मना किया जो नरेटर है, उसने मना भी किया, लेकिन फॉर्चुनेटो चल दिया, बल्कि उसी ने फोर्स किया है कि नहीं, हम चलते हैं। I do not care मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी तुम्हारा तहखाना अगर ठंडा है, गीला है, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Let us go हमें चलना है। I am well enough मैं बिल्कुल ठीक हूँ। The cold is nothing ठंड तो मेरे लिए कुछ भी नहीं है। Amontillado someone is playing games with you someone कोई is playing games खेल खेल रहा है विद you तुम्हारे साथ। एंड ल्यूक्रेसी हा ल्यूक्रेसी नोज़ नथिंग ल्यूक्रेसी कुछ नहीं जानता अबाउट वाइन्स शराब के बारे में। नथिंग एट ऑल बिल्कुल कुछ भी नहीं जानता। एज ही स्पोक जब उसने बोला, ये बात बोलते हुए फॉर्चुनेटो टुक फॉर्चुनेटो ने पकड़ ली माई आर्म मेरी भुजा एंड I allowed him और मैंने उसको अनुमति दी टू हरी मी जल्दी से मुझको ले जाने की to my great stone palace अपने विशाल पत्थर के महल की ओर वेयर जहाँ my family मेरा परिवार the Montresors Montresors had lived रहता था फॉर सेंचुरीज शताब्दियों से मेरा परिवार इसमें रहा था। देयर वॉज़ नो वन कोई भी नहीं था एट होम घर पर। अब देखिए कि कोई क्यों नहीं था, कितनी बड़ी प्लानिंग की है इस आदमी ने। I had told और यहाँ आप साइकोलॉजी देखेंगे ह्यूमन साइकोलॉजी इंसान की, इंसान का जो मनोविज्ञान है, उससे आप जो कहो उसका उल्टा ही करता है। तो देखिए I had told मैंने कहा था द सर्वेंट्स नौकरों से दैट के दे मस्ट नॉट लीव कि वो ना छोड़ें द पैलेस महल को। एज क्योंकि आई वुड नॉट रिटर्न मैं नहीं लौटूँगा अनटिल द फॉलोइंग मॉर्निंग अगली सुबह से पहले। एंड दे मस्ट केयर और वो देखभाल करें फॉर द प्लेस इस जगह की या इस महल की। यहाँ अगर पी के बाद ए और लगा होता तो पैलेस हो जाता। तो इस जगह की देखभाल करें या फिर ए अगर यहाँ से गलती से गायब हुआ है तो इस महल की देखभाल करें। This I knew ये मैं जानता था वॉज़ एनफ काफ़ी था टू मेक इट सर्टेन ये सुनिश्चित करने के लिए दैट कि दे वुड ऑल लीव वो सभी छोड़ देंगे, यानी वो सभी अपने अपने घर भाग जाएँगे एज सून एज जैसे ही माई बैक वॉज़ टर्नड मेरी पीठ मुड़ती है। तो उसने नौकरों से कहा कि तुम लोग जाना मत, यहीं रहना रात भर और मैं कल सुबह से पहले नहीं लौटूँगा, आज घर की रखवाली तुम लोगों को करनी है। तो उसे पता था कि जैसे ही मेरी पीठ मुड़ेगी, ये सारे नौकर भाग जाएँगे और यही हुआ। वो गया और नौकर भी सारे भाग गए। उसे पता था कि घर आज खाली मिलेगा और घर उसको खाली मिला। आई टुक डाउन मैंने उठाया, निकाला फ्रॉम their places उनकी जगहों से ऑन the wall दीवार पर टू दो ब्राइटली तेज़ी से बर्निंग जलती हुई लाइट्स लाइट्स को यानी मशालों को। तो वहाँ दीवार पर मशालें जल रही थीं, उनमें से दो मशालें उसने उतार ली दीवार से। I gave मैंने दी वन ऑफ़ these इनमें से एक टू फॉर्चुनेटो फॉर्चुनेटो को एंड लेड हिम और उसको ले गया टू अ वाइड डोरवे एक चौड़े दरवाजे से। देयर वहाँ वी कुड सी हम देख सकते थे द स्टोन स्टेप्स पत्थर की सीढ़ियाँ गोइंग डाउन नीचे को जाती हुई इनटू द डार्कनेस अंधेरे की ओर। अब यानी कि ये लोग अब तहखाने में घुस रहे हैं। आस्किंग हिम उससे कहते हुए टू बी केयरफुल सावधान होने के लिए एज ही फॉलोड जैसे जैसे वो मेरे पीछे आ रहा था I went down मैं नीचे गया बिफोर हिम उसके आगे। डाउन नीचे अंडर द ग्राउंड ज़मीन के नीचे। डीपर गहरा अंडर द ओल्ड वॉल्स पुरानी दीवारों के नीचे ऑफ़ माई पैलेस अपने महल के। We came हम पहुँचे फाइनली अंत में टू द बॉटम तलहटी पर ऑफ़ द स्टेप्स सीढ़ियों के एंड स्टूड और खड़े हो गए देयर वहाँ पर अ मोमेंट एक पल के लिए टुगेदर साथ साथ। द अर्थ मिट्टी विच फॉर्म्ड जो बनाती थी द फ्लोर फर्श को वॉज़ थी कोल्ड ठंडी एंड हार्ड और कठोर। We were entering हम घुस रहे थे द लास्ट रेस्टिंग प्लेस अंतिम आराम की जगह ऑफ़ द डेड मरे हुए लोगों की of the Montresor family Montresor परिवार की। Here to यहाँ पर भी we kept हम रखते थे आर हमारी फाइनेस्ट सबसे बढ़िया वाइन्स शराब। हियर यहाँ इन द कूल ठंडे में डार्क अंधेरे में स्टिल एयर यानी शांत स्टिल मीन शांत हवा में अंडर द ग्राउंड ज़मीन के नीचे।
फॉर्चुनेटोज स्टेप फॉर्चुनेटो के कदम वॉज नॉट श्योर यानी सीधे नहीं पड़ रहे थे, निश्चित कदम नहीं पड़ रहे, पी हुई है ना फॉर्चुनेटो ने तो उसके कदम श्योर नहीं थे, यानी संभल नहीं रहे थे। बिकॉज़ ऑफ़ द वाइन उस शराब की वजह से ही हैड बीन ड्रिंकिंग जो कि उसने पी रखी थी। ही लुक्ड उसने देखा अनसर्टेनली अनिश्चितता से अराउंड हिम अपने चारों ओर ट्राइंग कोशिश करते हुए टू सी देखने की थ्रू द थिक डार्कनेस घने अंधेरे में से होकर विच पुश्ड इन जो कि धक्का दे रहा था अराउंड अस हमारे चारों ओर, यानी घना अंधेरा छाया हुआ था। हियर यहाँ आर हमारी ब्राइटली तेज़ी से बर्निंग जलती हुई लाइट्स मशालें सीम्ड लगने लगीं वीक कमज़ोर इंडीड वास्तव में। बट लेकिन आर आइज़ हमारी आँखें सून जल्दी ही बिकेम हो गईं यूज्ड टू यानी कि अभ्यस्त आदि हो गई द डार्कनेस अंधेरे की। वी कुड सी हम देख सकते थे द बोन्स हड्डियाँ ऑफ़ द डेड मरे हुए लोगों की लाइंग पड़ी हुई इन लार्ज पाइल्स बड़े बड़े ढेरों में अलोंग द वॉल्स दीवारों के चारों ओर। द स्टोन्स पत्थर ऑफ़ द वॉल्स दीवारों के वर थे वेट गीले एंड कोल्ड और ठंडे। फ्रॉम द लॉन्ग रोज लंबी लाइनों से, लंबी पंक्तियों से, लंबी कतारों से ऑफ़ बॉटल्स बोतलों की विच वर लाइंग जो कि पड़ी हुई थीं ऑन द फ्लोर फर्श पर अमंग द बोन्स हड्डियों के बीच आई चोज मैंने चुनी वन एक बोतल विच कंटेन्ड जिसमें रखी हुई थी अ वेरी गुड वाइन एक बहुत अच्छी शराब। सिंस क्योंकि आई डिड नॉट हैव मेरे पास नहीं था एनीथिंग कोई चीज़ टू ओपन खोलने के लिए द बॉटल विद उस बोतल को। आई स्ट्रक मैंने दे मारा द स्टोन वॉल पत्थर की दीवार को विद इट इससे। तो देखिए, ये ट्रांसफर्ड एपिथेट कहलाता है। स्टोन वॉल को मैंने बोतल में दे मारा। तो कहना चाहिए था कि मैंने बोतल को स्टोन वॉल में दे मारा तो इसको हम कहते हैं, ये एक फिगर ऑफ़ स्पीच है, ट्रांसफर्ड एपिथेट। तो <clears throat> मैंने आ, मतलब कि दे मारा बोतल को मतलब दीवार को बोतल में दे मारा एंड ब्रोक ऑफ़ और तोड़ दिया द स्मॉल एंड वो छोटा सा एंड यानी कि जो ऊपर की गर्दन है बोतल की वो तोड़ डाली। I offered मैंने दी द बॉटल बोतल टू फॉर्चुनेटो फॉर्चुनेटो को। हियर यहाँ here Fortunato ये लो फॉर्चुनेटो ड्रिंक पियो some of this fine Medoc इस बढ़िया मेडोक शराब में से कुछ पियो। It will help ये मदद करेगी टू कीप अस हमको रखने में वॉर्म गरम ड्रिंक पियो। Thank you my friend शुक्रिया मेरे दोस्त। I drink मैं पी रहा हूँ टू the dead उन मरे हुए लोगों को, उन मरे हुए लोगों के याद में हु लाई जो लेटे हुए हैं स्लीपिंग सो रहे हैं अराउंड अस हमारे चारों ओर। एंड I और मैं Fortunato I drink to your long life मैं तुम्हारे लंबे जीवन के लिए पी रहा हूँ। देखिए, ये फिर से आयरनिकल स्पीच है। इसको भी नोट कीजिएगा और आप मार्क कीजिएगा, अपनी बुक में अंडरलाइन कीजिएगा। I drink to your long life मैं तुम्हारी लंबी उम्र के लिए पी रहा हूँ। बहुत ही ironical speech ah a very fine wine ओ हो हो बड़ी बढ़िया शराब है इंडीड वास्तव में। बट the Amontillado लेकिन अमेंटिलाडो कहाँ है? It is farther on और आगे है, कम, चलो आओ। We walked हम चले ऑन आगे फॉर सम टाइम कुछ समय तक we were now अब हम थे अंडर द रिवर्स बेड यानी जो नदी है उसके किनारे। लेकिन ये किनारा कहाँ होगा? ये तो बॉटम होगी, है ना? तो रिवर्स बेड का मतलब नदी का तल, क्योंकि ये तो बेसमेंट में घुसे तो वहाँ बेसमेंट में नदी का तल है, बॉटम है। तो हम अब नदी के तलहटी में आ गए, यानी ऊपर होके कहीं नदी बह रही होगी। एंड वाटर फेल और पानी गिरने लगा, गिर रहा था इन ड्रॉप्स बूंद बूंद करके अपॉन अस हमारे ऊपर फ्रॉम एबव ऊपर से। डीपर इनटू और गहरे द ग्राउंड ज़मीन में we went हम गए। पास स्टिल और आगे मोर बोन्स और हड्डियों के और आगे हम लोग गए। Your worlds तुम्हारे तहखाने आर मैनी बहुत सारे हैं, ये अमेंटिलाडो कह रहा है। एंड लार्ज और बहुत बड़े हैं। देयर सीम्स टू बी ऐसा लगता है कि नो एंड कोई अंत ही नहीं है टू देम उनका।
We are a great family हम एक महान परिवार हैं and and an old one और एक पुराना परिवार भी है। It is not far दूर नहीं है नाउ अब। बट I can see लेकिन मैं देख सकता हूँ यू आर ट्रेम्बलिंग तुम कांप रहे हो विद द कोल्ड ठंड से। कम आओ let us go back चलो वापस चलें। बिफोर इससे पहले कि इट इज़ टू लेट बहुत देर हो जाए। देखिए, फिर आयरनिकल है और वो कह रहा है कि चलो हम वापस चलें और इससे पहले कि बहुत देर हो जाए टू लेट इस टू लेट को ज़रूर मार्क करिएगा इट इज़ टू लेट और देखिए तो फॉर्चुनेटो क्या जवाब दे रहा है? इट इज़ नथिंग ये तो कुछ भी नहीं है। Let us go on चलो आगे बढ़ते हैं। बट फ़र्स्ट लेकिन पहले अनदर ड्रिंक और थोड़ा और पीने दो ऑफ़ योर मेडोक अपनी जो मेडोक शराब है तुम्हारे पास, उसको थोड़ा और पीने दो। आई टुक अप मैंने निकाली फ्रॉम एमंग द बोन्स हड्डियों के बीच से अनदर बॉटल एक और बोतल इट वॉज़ ये थी अनदर वाइन एक और शराब ऑफ़ अ फाइन क्वालिटी एक बढ़िया क्वालिटी की अ डी ग्रेव ये एक शराब का नाम है तो ये शराब का नाम भी भैया ग्रेव यानी कि कब्र है। एंड अगेन फिर से आई ब्रोक ऑफ़ मैंने तोड़ी द नेक गर्दन ऑफ़ द बॉटल बोतल की। फॉर्चुनेटो टुक इट फॉर्चुनेटो ने इसको ले लिया एंड ड्रिंक इट और इसको पी लिया ऑल पूरी विदाउट स्टॉपिंग बिना रुके फॉर अ ब्रेथ सांस लेने के लिए भी। ही लाफ्ट वो हंसा एंड थ्रू और फेंक दिया द एम्प्टी बॉटल खाली बोतल को ओवर हिज शोल्डर अपने कंधे के पीछे। वी वेंट ऑन हम चलते चले गए डीपर गहरे एंड डीपर और गहरे इनटू द अर्थ धरती के अंदर। फाइनली अंत में वी अराइव्ड हम पहुँचे एट अ वोल्ट एक मेहराब पर इन विच जिसमें कि द एयर हवा वॉज़ थी सो ओल्ड इतनी पुरानी एंड हैवी और भारी दैट के आर लाइट्स हमारी रोशनियाँ यानी हमारी मशालें ऑलमोस्ट लगभग डाइड बुझ गईं। अगेंस्ट मतलब सहारे थ्री ऑफ़ द वॉल्स तीन दीवारों के, तीन दीवारों के सहारे देयर वर वहाँ पर थे पाइल्स ढेर ऑफ़ बोन्स हड्डियों के। हायर जो कि ऊँचे थे देन आर हेड्स हमारे सिरों से भी।
फ्रॉम द फोर्थ वॉल चौथी दीवार से समवन हैड पुल डाउन किसी ने निकाल दी थी ऑल द बोन्स सारी हड्डियाँ एंड दे वर स्प्रेड और वो फैली हुई थी ऑल अराउंड अस हमारे चारों ओर ऑन द ग्राउंड ज़मीन पर। इन द मिडल बीच में ऑफ़ द वॉल दीवार के वॉज था एन ओपनिंग एक मतलब छेद था या झरोखा था, एक खिड़की आप कह मतलब टूटा हुआ हिस्सा था आप कह सकते हैं। इनटू एनदर वॉल्ट जो कि एक और तहखाने में जाता था। इफ़ यदि आई कैन कॉल इट मैं इसको कह सकता हूँ दैट ये। A room a little room ये एक छोटा कमरा था अबाउट थ्री फीट वाइड लगभग तीन फीट चौड़ा सिक्स और सेवन फीट हाई छः या सात फीट ऊँचा and perhaps four feet deep और लगभग चार फीट गहरा। इट वॉज़ ये था हार्डली मुश्किल से ही मोर देन अ होल एक छेद से बड़ा इन द वॉल दीवार में। Go on go I said go on go in अंदर जाओ, चलते जाओ, अंदर चले जाओ। The Amontillado is in there Amontillado उसके अंदर है। Fortunato continued to go Fortunate ने फॉर्चुनेटो ने चलना जारी रखा फॉरवर्ड आगे अनसर्टेनली अनिश्चितता के साथ। आई फॉलोड मैं पीछे पीछे गया हिम उसके इमीडिएटली तुरंत। सून जल्दी ही ऑफ़ कोर्स वास्तव में ही रीच्ड वो पहुँच गया द बैक वॉल पिछली दीवार तक। ही स्टूड देयर वो वहाँ खड़ा रहा अ मोमेंट एक पल को फेसिंग द वॉल दीवार की तरफ़ मुँह किए। सरप्राइज्ड आश्चर्यचकित एंड वंडरिंग और सोचते हुए। इन दैट वॉल उस दीवार में वर थे टू दो हैवी भारी आयरन रिंग्स लोहे के छल्ले। अ शॉर्ट चेन एक छोटी जंजीर वॉज़ हैंगिंग लटक रही थी फ्रॉम वन ऑफ़ दीज इनमें से एक से, एक एक छल्ले में एक छोटी जंजीर लटक रही थी एंड अ लॉक और एक ताला फ्रॉम द अदर दूसरे छल्ले में।
बिफोर इससे पहले के फॉर्चुनेटो could guess Fortunato अंदाज़ा लगा पाता what was happening कि क्या हो रहा है। आई क्लोज्ड मैंने बंद कर दिया the lock ताला एंड चेन और जंजीर एंड चेन्ड हिम और उस जंजीर बाँध दी, उसके जंजीर से उसको बाँध दिया टाइटली कसकर टू the wall दीवार से। आई स्टेप्ड बैक मैं पीछे हट गया। फॉर्चुनेटो I said मैंने कहा put your hands against the wall अपने हाथ दीवार के, दीवार से टिका लो। You must feel तुम्हें महसूस करना होगा how the water runs कि पानी कैसे बह रहा है ओवर it इसके ऊपर। वंस मोर एक बार फिर I ask you मैं तुमसे पूछ रहा हूँ please will you not go back क्या तुम वापस नहीं चलोगे? नो no. नहीं? नहीं चलोगे? If not अगर नहीं then I must leave you तो मुझे तुमको छोड़ के जाना होगा। देखिए, पहले ही ये चेन से बाँध चुका है और ताला लगा चुका है और क्योंकि दीवार की तरफ़ फॉर्चुनेटा का, का फेस है तो उसे पता ही नहीं कि उसे बांधा जा चुका है जंजीर से। शराब उसने अच्छे से पी रखी है तो उसे उसे कोई होश भी नहीं है इतनी ज़्यादा उसने पी रखी है। और फिर उससे कह रहा है कि तुम्हें वापस नहीं जाना है ठीक है तो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। बट फ़र्स्ट लेकिन पहले I must do मुझे करना होगा एवरीथिंग हर चीज़ I can जो मैं कर सकता हूँ फॉर you तुम्हारे लिए। बट बट अब फॉर्चुनेटो अंदर से कह रहा है, लेकिन लेकिन the एमोन्टिलेडो एमोन्टिलेडो मतलब एमोन्टिलेडो तो उसे मिली ही नहीं जिसके लिए वो आया था एमोन्टिलेडो कहाँ है? आ यस अरे हाँ हाँ यस इंडीड हाँ वास्तव में द अमोन्टिलेडो हाँ अमोन्टिलेडो बहला रहा है उसको, अपने काम में लगा हुआ है। एज I spoke जब मैंने बोले these words ये शब्द I began मैंने शुरू कर दिया टू सर्च खोजना अमंग the bones हड्डियों के बीच में। थ्रोइंग देम उनको फेंकते हुए टू वन साइड एक और I found मैंने ढूंढ लिया, मैंने पा लिया the stones उन पत्थरों को विच जो कि अर्लियर पहले ही I had taken down मैंने निकाल लिए थे फ्रॉम the wall दीवार से। यानी दीवार में ये जो छेद किया है, जो यहाँ से पत्थर हटाए गए हैं, ये खुद करके गया है।
क्विकली जल्दी ही आई बिगेन मैंने शुरू कर दिया to build banana the wall दीवार को अगेन फिर से। कवरिंग ढकते हुए the whole उस छेद को वेयर जहाँ फॉर्चुनेटो स्टूड फॉर्चुनेटो खड़ा हुआ था ट्रेम्बलिंग कांपते हुए। Montresor what are you doing Montresor तुम क्या कर रहे हो? आई कंटिन्यूड मैंने जारी रखा वर्किंग काम करना। I could hear him मैं उसको सुन सकता था पुलिंग खींचते हुए एट the chain जंजीर को शेकिंग it इसको हिलाते हुए वाइल्डली पागलपन के साथ, पागलों की तरह। ओनली केवल अ फ्यू स्टोन्स थोड़े से पत्थर रिमेन्ड बचे हुए थे टू पुट इन रखे जाने के लिए their place अपने स्थान पर। मॉन्ट्रेजर हा हा Montresor this is a very good joke ये बड़ा अच्छा मजाक है। इंडीड वास्तव में। मेनी टाइम्स बहुत बार we will laugh हम हंसेंगे अबाउट it इसके बारे में। हा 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 हम बहुत हंसेंगे, क्या मजाक कर रहे हो? एज we drink जब हम पियेंगे आर वाइन अपनी शराब टुगेदर संग संग। हा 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 हंस रहा है वो बेचारा, उसे पता ही नहीं है कि हो क्या रहा है, वो मजाक समझ रहा है उसको। ऑफ कोर्स तो मॉन्ट्रेजर कह रहा है हाँ हाँ बिल्कुल। एज we drink जब हम पियेंगे the Amontillado Amontillado को। But is it not late लेकिन क्या बहुत देर नहीं हो गई? अब यही बात कह रहा है फॉर्चुनेटो। अभी बहुत कई बार कही थी ये बात मॉन्ट्रेजर ने तो फॉर्चुनेटो ने सुनी नहीं थी। अब फॉर्चुनेटो कह रहा है but is it not late क्या देर नहीं हो गई है? Should we not be going back क्या हमको वापस नहीं जाना चाहिए? They will be expecting us वो हमें, हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे। यानी कोई कार्निवाल है सेलिब्रेशन है तो वहाँ वो लोग हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे। Let us go हमें चलना चाहिए। यस let us go तो मॉन्ट्रेजर कह रहा हाँ हाँ हमें चलना चाहिए। एज I said this जब मैं ये कह रहा था आई लिफ्टेड मैंने उठाया the last stone अंतिम पत्थर, आखिरी पत्थर फ्रॉम the ground ज़मीन से। Montresor for the love of God भगवान की खातिर, ईश्वर की खातिर yes for the love of God हाँ भगवान की खातिर।
I heard no answer मुझे कोई जवाब नहीं सुनाई दिया। फॉर्चुनेटो I cried मैं चिल्लाया फॉर्चुनेटो I heard मुझे सुनाई दिया ओनली केवल अ सॉफ्ट एक हल्की लो धीमी साउंड आवाज़ अ हाफ़ क्राई एक आधी चीख ऑफ़ फियर भय की। My heart मेरा दिल ग्रू सिक बीमार हो गया। It must have been cold ये ज़रूर ठंडा हो गया होगा। आई हरीड मैंने जल्दी की टू फोर्स घुसाने की द लास्ट स्टोन आखिरी पत्थर इनटू इट्स पोजीशन इसकी जगह पर। एंड और I put मैंने रख दिया द ओल्ड बोन्स पुरानी हड्डियों को अगेन वापस इन अ पाइल एक ढेर में अगेंस्ट द वॉल दीवार से टिका कर। फॉर हाफ़ अ सेंचुरी आधी शताब्दी से, यानी पचास साल हो गए इस बात को। आधी सेंचुरी से, आधी शताब्दी से नाव अब नो ह्यूमन हैंड किसी इंसानी हाथ ने नहीं हैज़ टच्ड छुआ दैम उनको may he rest in peace ईश्वर उसकी आत्मा को शांति दे। कहानी ख़त्म। कैसा लगा? डर लगा ना? और ऐसा नहीं लग रहा जैसे हम फॉर्चुनेटो के साथ हम भी उस गुफा में बंद हो गए हों। एक एक ईंट चुनती जा रही है, चुनती जा रही है और हम उस कोठरी में बंद होते जा रहे हैं। घबराहट नहीं हुई ना? हुई ना? कितनी घबराहट हुई। तो ये तो थी कहानी और मैं अगर पर्सनली कहूँ तो मुझे ये काफ़ी डरावनी सी लगी कहानी। जैसे कहानी पढ़कर मन खुश होता है, वैसा नहीं हुआ। मतलब ट्रेजिक स्टोरीज़ भी पढ़ी हैं। आप, आपने मेरे साथ लास्ट लीफ पढ़ी थी, उसमें बहरमैन मर जाता है, वो भी अपने आप में ट्रेजिक है, लेकिन उसमें एक लाइफ बचती है, वो किसी अच्छी बात की खातिर, एक अच्छे कॉज की खातिर मर जाता है। तो वहाँ एक अलग बात थी। कहानी ये भी अपने तरीके की है, अलग है। तो हम ये तो नहीं कहेंगे कि कहानी ख़राब थी। इसमें एक अलग सस्पेंस था, इसमें अलग जो कहते हैं ना डार्क ह्यूमर, एक तरीके से वो डार्क ह्यूमर है। ये कहानी अलग ही प्रकार की कहानी है, सस्पेंस थ्रिलर है। तो हर कहानी एक हैप्पी एंडिंग नहीं ले सकती, हर कहानी हमें अपील करे या हमारे टेस्ट को भाए ऐसा ज़रूरी नहीं। तो जैसे फ़िल्में होती हैं अलग अलग तरीके की होती हैं। आ, कुछ फ़िल्मों में आपने देखा होगा साइको किलर होते हैं। तो ये जो मॉन्ट्रेज़र है ये भी एक तरीके से आपको दिख रहा होगा एक साइको किलर सा लग रहा है। आ, कि हमें इसने शुरू में बताया कि फॉर्चूनेटो ने उसका अपमान किया था, लेकिन अगर किसी ने आपका अपमान किया है तो उसको मार डालना, वो भी इतने बुरे तरीके से उसको दीवार में चुनकर मार डालना, ओहो, एक मतलब सिहरन सी होती है आपको ये कहानी पढ़कर, एक भय सा लगता है। और एक अलग ही टाइप की स्टोरी है, साइको किलर है ये आदमी जिसने मारा है फॉर्चूनेटो को। अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं एग्ज़ाम में। वैसे तो आपको पूरी कहानी अच्छे से पढ़ना बहुत ज़रूरी है एक एक शब्द को, और क्वेश्चंस कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है, वोकेबलरी पर क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो कुछ पॉसिबल क्वेश्चंस मैंने यहाँ नोट डाउन किए हैं, उनको देख लेते हैं। What if Montresor is a woman, मतलब मॉन्ट्रेजर एक यदि औरत है तो औरत होता तो क्या होता। अच्छा, मैंने जब ये कहानी पढ़ना शुरू की थी आपके साथ तो मैंने आपको कहा था कि आपको एक फ़िल्म याद आएगी उर्मिला मातोंडकर की, एक हसीना थी। तो वहाँ जो मॉन्ट्रेजर वाली भूमिका है वो उर्मिला मातोंडकर ही निभाती है। वो हीरो को ले जाकर एक गुफा में कैद कर देती है, चेन से बांध देती है, लॉक कर देती है वहाँ पर। और सैफ अली खान हीरो है और वहाँ और गुफा का दरवाज़ा बंद कर देती है और उस गुफा के अंदर बहुत सारे मोटे-मोटे चूहे हैं और वो चूहे अंत में उसको खा जाते हैं। तो इस तरीके से बड़ी दर्दनाक मौत देती है वो हीरो को। हालांकि वो भी एक बदला ले रही होती है क्योंकि हीरो की वजह से उसको जेल की सज़ा काटनी पड़ी थी। तो कुछ वैसी ही कहानी है और यहाँ भी ये लोगों को लगता है कि ये एक औरत भी हो सकती है कि इस तरीके से वो बदला ले सकती है। तो ये भी पॉसिबल है कि मॉन्ट्रेजर एक औरत हो और वो इस तरीके से अपने अपमान का बदला ले रही हो, बहुत पॉसिबल है। और ये दूसरा क्वेश्चन है, how do you feel, कि आप कैसा महसूस करते हैं when you read, जब आप पढ़ते हैं द स्टोरी, कहानी को कैसा महसूस करते हैं। क्लॉस्ट्रोफोबिक, क्लॉस्ट्रोफोबिया क्या होता है? जब बंद जगहों में आपको डर लगता है। आ, कुछ लोगों को होता है ये कि जब पूरा बंद हो, जैसे कि वो एसी ट्रेन में या आ, किसी ऐसी जगह पर नहीं रह सकते जो पूरी तरीके से बंद हो, तो ये क्लॉस्ट्रोफोबिया होता है। तो जब इस कहानी को पढ़ते हैं हम और वो लोग तहखाने में घुसते जा रहे हैं, घुसते जा रहे हैं नीचे, और अंत में जाकर उसको जैसे बंद किया उसने, दीवार में चुन दिया, तो हमको भी घबराहट सी होने लगती है। इस कहानी को पढ़कर डर सा लगने लगता है, एक फीलिंग ऑफ फियर हमारे अंदर आती है, एकदम सस्पेंस में हम लोग चले जाते हैं। तो एक तरह से डरावनी वाली कहानी है, घबराहट पैदा करने वाली कहानी है, सस्पेंस में हमको रखने वाली कहानी है।
और अच्छा ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, इसमें आप थोड़ा और ज़्यादा डिस्कशन कर सकते हैं। जैसे आप कह सकते हैं कि महिलाओं के बारे में ये कहा जाता है कि वो बहुत सॉफ्ट हार्टेड होती हैं, काइंड होती हैं, दयालु होती हैं, कंपैशनेट होते हैं, उनके अंदर कंपैशन होती है, दया होती है और वो लोगों को माफ़ कर देती हैं। लेकिन बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमको ऐसे मिलते हैं जहाँ के वो लोगों को माफ़ नहीं करती, बल्कि उनको बहुत क्रूअल तरीके से सज़ा देती हैं। तो हो सकता है ऐसी आ, महिला भी हो सकती है मॉन्ट्रेजर। तो वहाँ भी आप आगे डिस्कशन कर सकते हैं और इसको भी इसी तरीके से आप जवाब दे सकते हैं कि ये एक बहुत डरावनी डरावनी फीलिंग देती है ये कहानी। थर्ड क्वेश्चन हम देखते हैं, could Fortunato narrate this story? क्या फॉर्चुनेटो इस कहानी को नरेट कर सकता था? तो आप दोनों तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं कि हाँ, विक्टिम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये कहानी नरेट की जा सकती है, विक्टिम भी नरेट कर सकता है कहानी को, आ, क्योंकि यहाँ तो आ, जो आ, जिस जो शिकारी है, तो जो मॉन्ट्रेजर है वो तो परपिट्रेटर है, यानी जिसने आ, शिकार किया है या अत्याचार किया है, तो फॉर्चुनेटो विक्टिम है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी कहानी नरेट हो सकती है कि मेरे साथ ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ। लेकिन समस्या ये है कि वो तो इसमें मर जाता है, वो तो बंद हो गया उसमें और मर गया, तो फिर वो कैसे नरेट करेगा कहानी को, है ना। तो हमारे सामने प्रॉब्लम ये है कि हमें मॉन्ट्रेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही ये कहानी सुननी पड़ेगी, क्योंकि मरा हुआ व्यक्ति हमको कैसे नरेट करेगा। हालांकि ऐसे उदाहरण भी हैं जहाँ के आ, मरे हुए आदमी ने खुद अपनी कहानी सुनाई है। एक शिवाजी सावंत का उपन्यास है, बहुत ही अच्छा उपन्यास है, बहुत खूबसूरत उपन्यास है, मृत्युंजय, शिवाजी सावंत ने लिखा है। हालांकि उन्होंने मराठी में लिखा है, लेकिन वो हिंदी में, इंग्लिश में, इंग्लिश में डेथ कनकरर्स के नाम से उसको ट्रांसलेट किया गया है, हिंदी में भी मृत्युंजय नाम से है। तो उसमें जो कहानी सुनाता है वो कर्ण खुद अपनी कहानी सुना रहा है, और शुरुआत भी उसकी यहीं से होती है। वो कहता है कि मैं बोल रहा हूँ और आप कहेंगे कि मैं मरा हुआ कैसे आपको कहानी सुना रहा हूँ। तो वो कहता है कि जब जिंदे लोगों ने अपनी जुबान पर ताले लगा लिए हों, जब जिंदे लोग मतलब मृतकों की तरह व्यवहार कर रहे हों, तो मरे हुए लोगों को बोलना ही पड़ता है। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वो पूरी कहानी सुनाई गई है। तो ये भी पॉसिबल है कि हम यहाँ पर फॉर्चुनेटो अपनी कहानी सुनाए, मरने के बावजूद वो हमें अपनी कहानी सुनाए, ये भी पॉसिबल है। ऑथर अगर चाहता तो इसको फॉर्चुनेटो के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें सुना सकता था, तो ये पॉसिबल था।
चलिए एक और लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। What does Montressor's treatment of his house servants tell us? यानी मॉन्ट्रेजर जो ट्रीटमेंट यानी कि व्यवहार करता है अपने घर के नौकरों के साथ, वो हमें क्या बताता है अबाउट हिज नॉलेज, उसके ज्ञान के बारे में, ऑफ ह्यूमन साइकोलॉजी, इंसानी मनोविज्ञान के। And how does it prepare us, और ये हमको कैसे तैयार करता है for the treatment of Fortunato, Fortunato के साथ जो व्यवहार होने वाला है उसके लिए। तो जैसा कहानी जब हम पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको बताया था कि इंसान की ये फितरत है कि उसको जिस काम के लिए मना किया जाए उस काम को करने का उसका बहुत मन करता है। आप किसी से कहिए कि भाई छत पे मत जाना, बच्चे से कहिए आपके बेटा छत पे मत जाना, तो बेटा छत पे ज़रूर जाएगा, क्योंकि ये इंसान की फितरत है, वो वो काम ज़रूर करना चाहता है जिसके लिए उसको मना किया जाता है। तो यहाँ पर मॉन्ट्रेजर अपने सर्वेंट्स को कहता है कि भाई आज तुम लोग घर मत जाना, आज मेरे घर की देखभाल करना, क्योंकि मैं कल सुबह से पहले नहीं लौटूंगा। और जैसे ही वो अपने घर से निकलता है सारे नौकर भाग लेते हैं घर से। तो ये आ, उसकी साइकोलॉजी को दिखाता है। उसने ये नहीं कहा नौकरों से कि तुम सब लोग चले जाना और आज तुम लोगों की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वो ये बात कहता कि तुम चले जाना आज तुम लोगों की ज़रूरत नहीं है, तो नौकरों को शक होता कि आज मालिक करने क्या वाला है घर पे, ज़रूर कुछ आज गड़बड़ है, आज तो हम छुप कर देखेंगे। तो कोई ना कोई नौकर कहीं ना कहीं छिप जाता उस घर में और देखता कि आज मालिक क्या करने वाले हैं घर पे। तो ये इंसान की साइकोलॉजी है, फितरत है। तो ये और इसका ज्ञान मॉन्ट्रेजर को अच्छे से है। और फॉर्चुनेटो के साथ होने वाले व्यवहार को एक तरीके से ये आ, मतलब फोरकास्ट हो जाती है, एक भविष्यवाणी हो जाती है कि भाई इसने आज अपने नौकरों को छुट्टी दी है तो आज ये फॉर्चुनेटो के साथ ज़रूर कुछ गड़बड़ करने वाला है, वरना नौकरों को छुट्टी क्यों देता, अपने घर को खाली क्यों करवाता। तो हम हम लोगों को जैसे आभास हो जाता है कि आज बेचारे के फॉर्चुनेटो के साथ कुछ गड़बड़ होने वाली है। तो आ, मुझे लगता है कि ये स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और इस पर जो भी सवाल आपसे किए जाएंगे आप उनके जवाब दे पाएंगे। मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।